कॉंग्रेस राजत माले CPIM वामदलो का मुराबादी इस्तित बापु वाटिका के समक्ष एक दिवसिय क्रिसी विल्ण को लेकर धर्ना दिया गया मौके पर खबर 365 न्यूस के समाधाता ने बात की तो उन्होंने क्या कहा आए दिखाते हैं इस खास रिपोर्ट में अगर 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 उस्तित बादी जो रास्टिता है इस जो पूरे तिखिर है आज उस पर हम लाजत परिवार्ट से यहां नमन करते हैं और पूंपस रधांजली देने के लिए यहां एकत्वित हुए हैं के अंदर सरकार हमेशा से किसान विरोधी नहीं जन्द विरोधी भी रहा है दो हजार चौदा से यह जन्द विरोधी रहा है चाहे संपरदाइक मामला हो और आज जो किसान विरोधी बिल लाया है इसमें इस किसान ही परभावित नहीं है बलकिकिस पूरा आम जन्द परभावित है मैं बताने चाहूंगा कि मार्केटिंग से संबंद हैं रखरकाओं से संबंदी संबंदा भंडारन से संबंदी हाने पहले तो यह था कि यह जो क्यैंड्र पूरे देश में किसान आंदोलन रथ हैं अब इस विरोध इस विल के विरोध में हम उनके साथ है और यहां पर आज राश्पिता महात्मा गांधी के हम लोग शरम में वैट का उस किसान विरोधी विल का हम लोग विरोध करते हैं इस पर मैं कहना चाहूँगा कि साजिशों में तो सारा नजाम शामिल है साजिशों में तो सारा नजाम शामिल है हर एक जुर्म में आली मकाम शामिल है मैं कमजोर में ही हुरा लीजिआgovern кад Dust किसान अंदोलन के साथ पुरे हिंदुस्तान की जंता पुरी हिंदुस्तान की पाटी तमाम पाटी और समाज सेवी पाटी भी उनके साथ में किसान अंदोलन के साथ जो बेवार हो रहा है सेंट्रल गौर्मिंग राज केंदर सरकार के द्वारा ये बिल्कुल गलत है जो कानून जंता के हीत में नहीं है वैसे कानून को परधान मंतरी और जो आपके हमारे ग्री राज मंतरी अमिशाजी है इन लोगों ने जो किसानों के साथ जो बेवार किया है ये बिल्कुल गलत है ये देश का खिलाप है इसलिए इस कानून को हमेशा वापस लेना चाहिए और किसानों की समर्ता में बात होनी चाहिए आज किसानों को ये हालत हो गई है ये कौन सा देश है ये कौन सी देश की कानून है ऐसे कानून को अविलम वापस लेना चाहिए हम लोग किसान अंदोलन के समर्तम में है और जब तक हमारे सरीर में प्रान रहेगी तब तक किसान अंदोलन के साथ हम अंदोलन कर अंदोलन कदम से कदम मिला कर करेंगे और ये कान लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें